एवरीवन, जय हिंद। यदि आप भूतपूर्व सैनिक एक सर्विसमैन है तो आपका स्वागत है हमारे इस यूट्यूब चैनल पे। इस वीडियो में फ्रेंड्स आपको O R O P two से रिलेटेड काफ़ी इंपॉर्टेंट जानकारी देने वाला हूं, लेकिन उससे पहले यदि आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, साथ ही साथ बेल का आइकन को दबा दीजिए फ्रेंड्स। साथ ही में फ्रेंड्स आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में WhatsApp Group का लिंक मिल जाएगा, उसे जाके आप ज्वाइन कर लीजिए। उससे फ़ायदा ये होगा कि आपको जॉब की नोटिफिकेशन तुरंत मिलेगी। तो आइए देखते हैं क्या है न्यूज़। यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स, OROP की न्यूज़ बताने से पहले यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट न्यूज़ निकल कर आई है। Assam to reserve two percent of job in top two grades for ex serviceman. जी हाँ फ्रेंड्स, अब जो है आसाम सरकार जो है रिजर्वेशन यहाँ पर देने जा रही है। जितने भी हमारे ex-servicemen है, चाहे वो आर्मी के हो, चाहे वो नेवी के हो या फिर हो एयरफोर्स के, तो वहाँ पर जो है अब आपको देखने को मिलेगा, यदि आप आसाम राज्य से हैं तो आपको जो है दो परसेंट का आरक्षण आपको देखने को मिलने वाला है, वो भी टॉप टू ग्रेड्स में। तो ये काफ़ी अच्छी न्यूज़ निकल करके आ रही है हमारी आसाम सरकार की तरफ से। उसके अलावा फ्रेंड्स यहाँ पर यदि हम बात करें OROP की, यदि OROP की बात करें तो OROP का जो अब समय है काफ़ी नज़दीक आ चुका है। जैसा कि आपको पता है कि 15 दिसंबर 2022, जी हाँ 15 दिसंबर 2022 को सुप्रीम कोर्ट ने सख्त आदेश दे दिए हैं कि 15 दिसंबर 2022 तक किसी भी हालत में जो है OROP यानी वन रैंक वन पेंशन का पैसा जितने भी हमारे वेटरन्स हैं, जितने भी हमारे ex-servicemen हैं, चाहे वो किसी भी रैंक से बिलोंग करते हो, उनको उनके हक का पैसा देना है। और इसी कवायद में जो है सरकार भी पूरी तरह से भिड़ चुकी है, पूरी तरह से लग चुकी है और लगभग लगभग सारा काम तैयार करके रख चुकी है सरकार। अब वो 15 तारीख का इंतज़ार कर रही है और 15 तारीख को ही उम्मीद है कि वो रिलीज करेगी वन रैंक वन पेंशन, जो काफ़ी लंबे समय 2019 से अटका हुआ था OROP रिवीजन, उसे रिवीजन का टेबल जारी करेगी और जितने भी हमारे ex-servicemen हैं उनको उनके हक का पैसा मिल जाएगा। क्योंकि जो जितने भी हमारे ex-servicemen हैं वो काफ़ी लंबे समय से इसकी लड़ाई लड़ रहे थे और अभी भी लड़ रहे हैं। दिल्ली के जंतर मंतर पर अभी भी पीसफुल प्रोटेस्ट जो है जारी है। जितने भी हमारे ex-servicemen हैं उनके द्वारा यहाँ पर अभी भी प्रोटेस्ट किया जा रहा है। तो उम्मीद यही है कि 15 दिसंबर तक जो है आपका पैसा आपके अपने खाते में देखने को मिल सकता है फ्रेंड्स। फिलहाल वीडियो में इतना ही था। यदि कोई और इन्फॉर्मेशन निकल कर के आती है OROP two से रिलेटेड तो सबसे पहले आपको हमारे इस यूट्यूब चैनल पे मिल जाएगी। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद फ्रेंड्स।